सफल बने, समर्थ बने, पावन बने जीवन। मीठी मुरली सुन के पाए सुख सघन। आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन।
ओम शांति। Good morning. ज्ञान का सागर शिव बाबा, शांति का सागर, सुख का दाता शिव बाबा। आज हम बच्चों को कह रहे हैं, हर एक पाठधारी आत्मा आधा समय सुख आधा समय दुख का पाठ बजाती है। यह भी ईश्वरीय ला है। बाबा हम बच्चों को पूछ रहे हैं, बाप जो समझाते हैं यह समझानी बच्चों की बुद्धि में यथार्थ रीति कब बैठेगी? बाबा कह रहे हैं, बाप जो समझाते हैं यह समझानी बच्चों की बुद्धि में यथार्थ रीति तब बैठेगी जब बुद्धि शुद्ध बनेगी। जितना जितना जो पुरुषार्थ कर खाद निकालते जाएंगे उतना बाप की समझानी बुद्धि में बैठती जाएगी। अभी तक बच्चे सतो तक भी मुश्किल पहुंचे हैं। हर एक का पुरुषार्थ अपना अपना है। कोई सतो है तो कोई तमो है, लेकिन बनना तो है सतो प्रधान। आज बाबा ने बहुत प्यारा सा गीत याद किए हैं।
दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। मन से मन की पूछ रहा है, मन से मन की पूछ रहा है, अब ना भेद छुपाए। दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। दूर देश का रहने वाला।
बाबा कहते हैं, जब मेले व प्रदर्शनी में बच्चे समझाते हैं, जो समझाने लायक बातें हैं वो जरूर समझानी पड़े। इसमें यह तो जरूर समझाना पड़े कि सब ब्रदर्स आत्माओं का बेहद का बाप एक ही है। यह भी पूछना पड़ता है कि भारत का आदि सनातन धर्म क्या है।
वे तो आदि सनातन हिंदू ही समझते हैं। इस्लामी, बौद्धि, क्रिश्चियन आदि को मालूम है कि हमारा धर्म किसने और कब स्थापना किया। भारतवासियों को हिंदू धर्म है वह देवी देवता धर्म, यह किसने और कब स्थापन किया, यह भारतवासी बिल्कुल ही नहीं जानते। यह बिल्कुल जरूरी बात है समझाने की। जो मूल बात भूल गए हैं कि आदि सनातन देवी देवता धर्म किसने स्थापना किया। बराबर उस समय लक्ष्मी नारायण राज्य करते थे, वो अपने को हिंदू नहीं कहलाते थे। अच्छा, हिंदू धर्म का भी कोई संवत होना चाहिए। विक्रम संवत जो कहते हैं, हो सकता है विक्रम संवत भी कहते हैं, तो आधा आधा हो गया। उस समय उनको आदि सनातन देवी देवता नहीं कहेंगे। संवत कहा जाता है जब धर्म स्थापना होता है। वो किसने स्थापना किया? भागवत हैं ये बातें कोई नहीं जानता है। विक्रम संवत तो रावण ने स्थापना किया। उस समय सबके कर्म अकर्म होते रहे। कर्म अकर्म विक्रम नाम तो है ना, तो विक्रम राजा का भी संबंध चलता है। वो हो गया आधा समय। बाबा कहते हैं अब वह विक्रम संबंध हिंदुओं का संबंध तो नहीं है। तो यह पूछना चाहिए कि भारत का आदि सनातन देवी देवता धर्म कब स्थापना हुआ, मालूम तो पड़े ना। यह बहुत नाजुक बातें हैं। जब यह मालूम पड़े तब हिसाब लगा सकें कि नई दुनिया थी, फिर दिन रात जरूर होते हैं, आधा आधा जरूर होगा। यह एक ईश्वरीय ला है, यह समझा नहीं देना है जरूर। ऐसा कभी कोई ने समाचार नहीं दिया है, क्योंकि अभी तक तो किसी ने बताया नहीं। तो बाबा संगम युग पर आकर हम बच्चों को ये सारी बातें समझाते हैं। बाबा कहते हैं राज्य का ज्ञान द्वापर में मिल ना सके, महाभारत लड़ाई भी द्वापर में लग ना सके। महाभारत लड़ाई के बाद ही सतयुग स्थापना होता है, अर्थात देवी देवता धर्म स्थापना होता है। उनसे पहले ब्राह्मण धर्म स्थापना होता है, तो जरूर ब्रह्मा द्वारा स्थापना करते होंगे। कहते हैं ब्राह्मणों का है संगम, शूद्र का है कलयुग। अब तुम अपने को कहलाते हो प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां। प्रजा माना ही मनुष्य सृष्टि, तो जरूर ब्राह्मण होंगे। क्राइस्ट को क्रिश्चियन धर्म का पिता कहते हैं। यह है प्रजापिता, जिनके तन में शिव बाबा आकर हम बच्चों को ज्ञान देते हैं ताकि हम नई दुनिया में फिर से देवी देवता बन जाए।
तब बाबा कहते हैं शिव जयंती भारत में ही मनाते हैं, परंतु भारतवासियों को यह पता नहीं कि शिव जयंती क्या है। ना ब्रह्मा विष्णु शंकर का पता है, ना श्री कृष्ण का। श्री लक्ष्मी नारायण का राज्य कब था यह भी नहीं जानते। उनके पोप की सारी लिस्ट होंगी, परंतु भारतवासियों को यह पता ही नहीं यह लक्ष्मी नारायण भी भारत में राज्य करके गए हैं। बाबा कहते हैं मनुष्य तो कितने अंधियारे में है, तुमको कितनी रोशनी मिलती है। ऐसे भी नहीं सब बातें किसी को याद रहती। बाबा कहते नहीं तो बाबा ने समझाया, सब प्रदर्शनी में समझाना चाहिए। जो बाबा ने हम बच्चों को समझाया, प्रदर्शनी में एक दिन आते हैं फिर दूसरे दिन आते नहीं, कुछ भी पता नहीं पड़ता कि समझते भी नहीं है। ओपिनियन में लिखना चाहिए कि पहले हमको यह पता नहीं था तो देवी देवता धर्म कहाँ गया। बाबा आज मूल बात बता रहे हैं कि हमारे जो हिंदू धर्म है ये आदि सनातन देवता धर्म है। बाबा ने आज समझाया है कि हमारा जो आदि सनातन मूल धर्म है उसको हम भूल गए हैं और किसने स्थापना किया। बाबा कहते हैं दुनिया में जो भी लड़ाई होगी उसमें गोले गैस आदि से बचने के लिए ड्रेस पहनते हैं, वो है आसुरी संप्रदाय। असुर और देवता है दोनों मनुष्य। ऐसे नहीं कि असुरों को कोई भयानक शकल होती है, वो तो लड़ाई में गोले गैस आदि से बचने के लिए ड्रेस पहनते हैं, वो है आसुरी संप्रदाय। तुम हो राम संप्रदाय, क्योंकि तुम पांच विकार छोड़ते हो। पवित्र बन सारे विश्व पर राज्य करेंगे, तुम्हारी कोई के साथ लड़ाई नहीं है। बाबा कितनी बातें समझाते हैं हम बच्चों को, तो बड़े प्यार से समझना है और दूसरों को भी समझाना है। तो बाबा आज धारणाओं में हम बच्चों को कह रहे हैं, भगवान हमको आकर पढ़ाते हैं और पढ़ाकर भगवती बनाते हैं, भगवती भगवान बनाते हैं। इस खुशी व नशे में रहना है। कितनी ऊंची बात है, हम बच्चों को भगवती भगवान बनाते हैं। बाबा कहते हैं रचता और रचना का ज्ञान बुद्धि में रख दूसरों को सुनाना है। जैसे बाप किसी बच्चे की बात दिल पर नहीं रखते हैं, ऐसे किसी की भी बात दिल पर नहीं रखनी है। आज बाबा हम बच्चों को वरदान दे रहे हैं करावनहार की स्मृति से सदा सेवा में निर्माण का कार्य करने वाले कर्मयोगी भव। कोई भी कर्म कर्मयोगी की स्टेज में परिवर्तन करो। सिर्फ कर्म करने वाले नहीं लेकिन कर्मयोगी हैं। कर्म अर्थात व्यवहार और योग अर्थात परमार्थ, दोनों का बैलेंस हो। शरीर निर्वाह के पीछे आत्मा का निर्वाह भूल ना जाए। जो भी कर्म करो यह ईश्वरीय सेवा अर्थ हो। इसके लिए सेवाओं में निमित्त मात्र मंत्र का करावनहार की स्मृति का संकल्प सदा याद रहे। करावनहार भूले नहीं तो सेवा में निर्माण ही निर्माण करते रहेंगे। आज बाबा हम बच्चों को स्लोगन दे रहे हैं, सेवा व संबंध संपर्क में विघ्न पड़ने का कारण है पुराने संस्कार। उन संस्कारों से वैराग हो तब हम जो कर्मयोगी का टाइटल है हम ले सकते हैं। तो आज की मुरली के अनुसार हम सौ मान लेंगे, मैं कर्मयोगी आत्मा हूं, मैं राजयोगी कर्मयोगी श्रेष्ठ आत्मा हूं। और मुरली को गहरी रीति से चिंतन करते हुए निरंतर अनुभव करना है कि शिव बाबा मैं कोई भी सेवा करूं, कहीं भी जाऊं, निरंतर मेरे साथ साथी बनकर मस्तक के ऊपर छत्र छाया के रूप में चौबीसों घंटे हैं। मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पुरुषार्थ करते रहिए, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।